हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हिमाचल प्रदेश के number one YouTube channel HP studies पे। My name is Keshav Katoch. HPSCB का जो फॉर्म जो जूनियर क्लर्क का निकला है उसकी लास्ट डेट जो है वो इकतीस मार्च है। तो जिन बच्चों ने अभी तक भी फॉर्म नहीं भरा है वो ज़रूर इस फॉर्म को जो है वो भर लें। देखिए, इस पेपर को कई सारे बच्चे जो है वो इस फॉर्म को जो है वो भर रहे हैं और तैयारी भी जो है वो कई बच्चों ने शुरू कर दी है। हमारे साथ भी लाइव और रिकॉर्डेड बैच दोनों में बच्चों ने जो है वो तैयारी शुरू कर दिया। बट इस बैच में अगर मैं देखूं तो इसमें कई सारे ऐसे बच्चे मुझे दिखे जो फर्स्ट टाइम इस फॉर्म को भर रहे हैं। हालांकि वो हिमाचल प्रदेश के कई और एग्जामिनेशन की भी तैयारी कर रहे हैं, बट बैंकिंग सेक्टर में वो पहली बार जो है वो एंटर कर रहे हैं या फिर बैंक का एग्जाम जो है पहली बार दे रहे हैं। तो इसी से एक डाउट उनके मन में आता है कि सर इतने लिमिटेड टाइम में हम इस पेपर को जो है वो क्रैक कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। तो मेरा जवाब उनसे हमेशा रहता है कि येस you can, but इसमें एक चीज़ हमेशा ध्यान में रखना कि एफर्ट्स आपके बहुत हाई होने चाहिए, क्योंकि आप एक डेडिकेटली मन में बना के रखें कि मुझे ये जॉब चाहिए, मुझे बैंकिंग सेक्टर में जाना है, मुझे अपना करियर अच्छे से बनाना है, मुझे सैलरी अच्छे से चाहिए, तो उसके लिए उतनी ही मेहनत भी जो है वो आपको इसमें करनी है। तो इस वीडियो में, आज की वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसे पॉइंट्स और चीज़ें जो डिस्कस करूंगा जो कि आपकी आने वाली जो एक मंथ और जो डेढ़ मंथ आपका है, दैट इज जो जर्नी है आपकी इस HPSCB clerk की प्रिपरेशन की, उस जर्नी में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल जो है वो आपको आज का लेक्चर या ये आज की वीडियो जो है वो आपकी होने वाली है। मैं आपको वो पॉइंट्स बताऊंगा जो पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं, आप उनको अप्लाई कर सकते हैं during the time of your preparation, जो कि आपके लिए हेल्पफुल भी रहेगी और उससे आपको एक कॉन्फिडेंस भी बूस्ट होगा और एक डायरेक्शन भी जो है वो आपको मिलेगी। तो जीरो से आप किस तरीके से जाके आपने पेपर की तैयारी पहले नहीं की है, ठीक है, बट मैं चाहता हूं कि जो बच्चा इस पेपर के अंदर घुसा है उसको थोड़ा मैथमेटिक्स और रीजनिंग उसने पहले जो है वो किया हो। अगर आप जीरो से टेबल याद कर रहे हैं फिर बहुत इंपॉसिबल हो जाता है। बट हाँ, आपको लमसम आपको एक मैथमेटिक्स का पता है, उसके बाद आपको रीजनिंग का पता है, इंग्लिश का पता है, देन आपको ब्रशअप करने की जरूरत जो है वो पड़ती है। कंटिन्यूशन में अगर आप इन चीज़ों को समझते हैं तो फिर आप आराम से इस पेपर को जो है वो क्रैक कर सकते हैं। अब देखिए, सबसे पहले अगर मैं बात करूं, ये एग्जामिनेशन जो है ये एग्जामिनेशन प्री और मेंस है। सबसे बड़ी गलती जो बच्चा यहाँ पे कर रहा है वो सबसे पहले प्रीलिम्स को टारगेट कर रहा है, फिर सोच रहा है कि मैं मेंस को बहुत आराम से कर लूंगा। नहीं, बिल्कुल भी नहीं ऐसा करना है आपने। इस पेपर की तैयारी के वक्त आपको सबसे पहले ये ध्यान में रखना है कि हमारा टारगेट क्या है। हमारा टारगेट है कि हमें HPSCB में जूनियर क्लर्क लगना ही लगना है। और वो कैसे लगेगा? जब मैं इन दोनों एग्जामिनेशन को क्रैक करूंगा। इन दोनों एग्जामिनेशन के लिए मेरे पास कितना टाइम है? मेरे पास थ्री मंथ्स का टाइम है। अच्छा, मैं एक पेपर को पहले करूंगा, दूसरे को बाद में तैयार करूंगा, क्या मेरा पेपर क्लियर हो जाएगा? आंसर होगा नो। आपको दोनों पेपर को इकट्ठे लेके चलना है, प्रीलिम्स और मेंस। यहाँ पे सबसे मेन डिफरेंस अगर मैं आपको बताऊं कि डिफरेंस क्या है, डिफरेंस सबसे मेन क्या है, जीएस का। जीएस बोले तो जनरल अवेयरनेस, जिसमें एचपीजीके, इसका डिफरेंस है।
करंट अफेयर्स का डिफरेंस है। बाकी मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश, ये तीनों चीजें जो हैं ये आपको मेंस में भी आनी है, प्रीलिम्स में भी आनी है। तो लेवल ऑफ डिफिकल्टी को जो है मद्देनजर देखो, प्रीलिम्स में जो आपको लेवल मिलेगा वो आपको मेंस में वो लेवल नहीं मिलेगा, मेंस में एक लेवल उससे अप ही देखने को मिलेगा। नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी आपको ज्यादा होंगे, ज्यादा टाइम आपको दिन मिल जाएगा उसमें, और दूसरी चीज है स्पीड तो आपकी मैटर करेगी करेगी इसमें। तो देखिए प्रीलिम्स और मेंस, पहली चीज आपको ध्यान में रखनी कि आपको प्रीलिम्स और मेंस दोनों को साथ में लेके चलना है। सबसे मेन चीज होती है आपके करंट अफेयर्स। देखो ये जो करंट अफेयर्स हैं, जैसे मान के चलिए कि सिक्स मंथ्स के करंट अफेयर्स आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं, और जब आपका एग्जामिनेशन आएगा उसके कम से कम चार दिन पहले, फोर डेज पहले तक के करंट अफेयर्स आपको पढ़ के जाने। उस जैसे मान के चलिए अगर जून में या जुलाई में आपका पेपर आता है मेंस का, तो भाई जून और जुलाई में अगर मेंस आता है तो आप ये लगा लीजिए जून, अगर जुलाई में आता है तो जून तक के आपको पढ़ने हैं, और जुलाई एंड तक आता है तो जुलाई मिड तक के आपको करंट अफेयर्स जो है वो आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं। तो आपने वहां तक के करंट अफेयर, तो अभी मान के चलो आपके पास अप्रैल आएगा, फिर आपके पास मई आएगा, फिर आपके पास जून आएगा, ये तीन मंथ तो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट मंथ होंगे, यहां से आपको क्वेश्चन डाल सकता है वो। क्यों नहीं पढ़ रहे उनको? डेली बेसिस पे अपना एक घंटा जो है वो करंट अफेयर्स को दो, डेली एक घंटा जो है वो अपनी एचपीजीके को दो। अभी अगर आप थोड़ा थोड़ा टाइम इनको देने लगोगे तो आप आराम से इस पेपर के मेंस की तैयारी आपकी हो जाए, क्योंकि मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश तो आप पढ़ ही रहे हैं। उसमें क्या होगा, कहीं पे रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन यहाँ पे आपको प्रीलिम्स में अगर आपको एक देखने को मिलेगा, वहां पे आपको तीन या दो देखने को मिलेंगे मेंस में। तो आपको नंबर ऑफ क्वेश्चन ज्यादा मिलेंगे, बट सिलेबस आपका वही है, और आपको ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस को क्या करना है, अटेम्प्ट करना है। तो प्रीलिम्स और मेंस दोनों को साथ में लेके चलें तभी आपका पेपर सक्सेसफुल होगा। जिन भी बच्चों का कैंडिडेट्स का पेपर क्लियर होगा उनसे पूछ लेना, वो मेंस को साथ साथ में लेके चलें। और ये खासकर आपका करंट अफेयर्स और एचपीजी के, ये आपको स्कोर दिलवाएगा और आपकी मेंस की कट ऑफ में आपको हेल्पफुल भी करेगा। और ये अभी से नहीं करोगे, जब पेपर प्रीलिम्स आएगा, प्रीलिम्स के टेस्ट का वेट करोगे कि भाई हमारा रिजल्ट का वेट करोगे, रिजल्ट के बाद हमारे को कुछ मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। उसके बाद आपके पास पंद्रह से बीस दिन का टाइम देते हैं, बीस इक्कीस का टाइम दे देंगे, उसमें आप हड़बड़ी में ही करोगे और हड़बड़ी में आप मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश करोगे या फिर जीएस को, इसको जनरल अवेयरनेस को करोगे। उस टाइम पे आप ये कंफ्यूज हो जाओगे मैं टाइम किसको ज्यादा दूं। है तो चारों सब्जेक्ट्स इंपॉर्टेंट है, ऐसा तो नहीं है कि मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश को नहीं करोगे, सेट करोगे, मॉक टेस्ट को दोगे, ये सभी चीजें इंपॉर्टेंट होंगी उस टाइम पे। तो फिर कहाँ से टाइम निकालोगे आप? तो अभी आपके पास टाइम है, रिलैक्स होके एक एक घंटा आप लगाइए इन दोनों को, डेली करंट अफेयर्स को पढ़िए। हमारा छह बजे करंट अफेयर का सेशन होता है डेली, उतने को ही लगा लिए, उसके बाद आपको उसकी पीडीएफ भी मिल जाती है, अपना भी कोई सोर्स होगा आपका, उसको भी आप यूज कर सकते हो, कहीं से भी करो, बट आपने करना जरूर है इसको, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊं कि इस पेपर में जैसे मैंने कहा कि शुरुआत के टाइम पे आपको किन चीजों का ध्यान में रखना है, तो सबसे मेन चीज आपकी आती है दैट इज द कॉन्फिडेंस. देखो जब भी हम किसी एग्जामिनेशन में जाते हैं, मैं किसी भी पेपर की आपको कोई स्ट्रेटेजी बताता हूं तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस जरूर होना चाहिए कि भाई इतना मेरे पास टाइम है, इस टाइम में मुझे एक टाइम टेबल के अकॉर्डिंग सभी सब्जेक्ट्स के सभी टॉपिक्स को कवर अप करना है और उसके बाद मैंने अपना आराम से तैयारी को कंप्लीट करना है। तो ये जब तक मुझे यही नहीं लगेगा यार मेरे से नहीं होगा यार, मैं दो दो मिनट बाद बोलूँगा नहीं यार नहीं हो रहा यार, नहीं हो पाएगा, तो वो ऑटोमेटिकली नहीं होगा। It is a psychological thing. जब आप अपने आप में एक कॉन्फिडेंस रखते हैं कि नहीं यार हो जाएगा कोई बात नहीं, तो आप ऑटोमेटिकली करने लगते हैं। एक एक टॉपिक को करेंगे, फिर दूसरे टॉपिक पे जाएंगे, तीसरे पे, तो सेंस ऑफ कॉन्फिडेंस आप में बढ़ता रहता है और आप बड़े आराम से चीजों को टैकल करना शुरू हो जाते हो। स्टार्टिंग थोड़ी सी मुश्किल हो सकती है आपके लिए, बट धीरे धीरे जब आप चीजें समझ में आने लग जाती हैं तो मजा भी आने लग जाएगा आपको। और दूसरी चीज है एफर्ट्स। देखिए, अगर मैं आपको बोल रहा हूं कि आप अभी भी तैयारी शुरू कर सकते हैं और पेपर क्लियर कर सकते हैं, तो उसमें सबसे मेन चीज आती है एफर्ट्स। आप कम से कम आपको आठ घंटे तो डेली के देने ही देने हैं, उससे ज्यादा आप जितना देना चाहते हैं दें, बट मिनिमम एट आवर्स देने पड़ेंगे। अगर आप अभी भी चाहते हैं कि भाई मेरा पेपर क्लियर हो जाए, ये आपको देने ही पड़ेंगे। अदरवाइज आपको कहीं ना कहीं लूप होल एक ऐसा रह जाएगा जो आपको पेपर में दिखेगा। दूसरी चीज, कंसेप्ट्स आपके क्लियर होने चाहिए। कंसेप्ट्स का मतलब है, जैसे मान के चलो आप मैथमेटिक्स के बारे में देख रहे हैं, मैथ्स कर रहे हैं, तो मैथ्स के आपको टेबल्स वगैरह, स्क्वायर रूट्स आपको क्लियर होने चाहिए। किस टाइप का क्वेश्चन किस तरीके से होता है वो आपको पता होना चाहिए। तो वो होता है कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस आप कितने कर रहे हैं। देखो मैं आपको एक चीज बताता हूं, नंबर ऑफ क्वेश्चंस की मैं अगर आपको बताऊं तो नंबर ऑफ क्वेश्चन देखो, जैसे मान के चलो आपने परसेंटेज किया, तो परसेंटेज जब आप कर रहे हो तो परसेंटेज में हमेशा ध्यान में रखना कि मान के चलो आपने 300 क्वेश्चंस कर लिए। देखो 300 क्वेश्चन बड़े आराम से कर सकते हो जब आप फ्लो में करते हो, आठ आठ घंटे करते हो तो आपने पकड़े पूरे क्वेश्चन। आजकल मटेरियल इतना पड़ा है, नेट पे जाओगे वहां क्वेश्चंस मिल जाएंगे, एक बुक पकड़ लोगे उसमें पता नहीं ढेर सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे। मामला सिर्फ किसका है कि आपको क्या करना है, नंबर ऑफ क्वेश्चन। मान के चलो आपने 300 क्वेश्चन कर लिए तो 300 से ज्यादा करने की कोशिश मत करो, इन्हीं 300 को बार बार करने की कोशिश करो, क्योंकि इन्हीं 300 में आपको टाइप ऑफ क्वेश्चंस देखने को मिल जाएंगे। वही टाइप ऑफ क्वेश्चन को आप बार बार करोगे वो आपकी कैलकुलेशन को बढ़ाएगा, कैलकुलेशन को बढ़ाएगा तो आपकी स्पीड बढ़ेगी। ये बैंकिंग का एग्जाम जो है ना, ये स्पीड का भी एक एग्जाम है। अगर आपकी स्पीड अच्छी नहीं हुई तो आपको कोई ना कोई बीट कर जाएगा। तो जब आप नंबर ऑफ क्वेश्चंस को बार बार करते हो और यहाँ पे आप उसकी टेक्निक को आपको पता लग जाता है, कंसेप्ट पता लग जाता है, क्वेश्चन देख के आपको पता लग जाता है कि मेरी अप्रोच क्या होनी चाहिए इसमें। तो पहली चीज है कि कंसेप्ट, और कंसेप्ट के बाद होती है टेक्निक। टेक्निक में आता है कि कोई बच्चा लॉन्ग मेथड को यूज करता है, कोई बच्चा शॉर्ट मेथड को यूज करता है। सबसे पहले कि अगर आपको कंसेप्ट नहीं पता होगा तो आपको टेक्निक पता ही नहीं होगी। तो आपको पहले कंसेप्ट क्लियर करना है, जैसे परसेंटेज का कंसेप्ट क्या होता है, फिर उसके बाद उसके टाइप ऑफ क्वेश्चन, फिर उसके बाद आप टेक्निक लगाते हो, फिर आप मेथड्स लगाते हो, फिर आप स्क्वायर रूट लगाते हो, फिर आप बड़ी सारी चीजें लगाते हो, वो होती है दैट इज द टेक्निक. तो कंसेप्ट के साथ साथ आपकी टेक्निक सही होनी चाहिए। यानी आप पेपर में एक मान के चलिए आपने एक क्वेश्चन है उसके ऊपर ही आपने पांच मिनट लगा दी, वहां पे तो आपको बीस मिनट मिलेंगे, बीस मिनट में आपने पैंतीस क्वेश्चंस करने मैथ के, तो कैसे करेंगे भाई, फंडा तो आ जाएगा भाई वहाँ पे। तो वहाँ पे कंसेप्ट और टेक्निक और दूसरा अप्रोच, आपकी अप्रोच भी सही होनी चाहिए, ठीक है ना। आपको एग्जामिनेशन देखो, अप्रोच का मतलब यहाँ पे क्या आ गया, दैट इज अप्रोच मतलब आपको किन चीजों पे ध्यान देना है, है ना, आपको किस क्वेश्चन पे किस तरीके से जाना है, किस तरीके से क्वेश्चन को पकड़ना है, वो सारी चीजें आएँगी। स्पीड मैटर करेगी। स्पीड तो मैं आपको सिंपल सी बात करता हूँ, कैलकुलेशन, अगर मैथ की स्पीड देख रहे हो ना तो कैलकुलेशंस पे ध्यान दो, और रीजनिंग में खासकर आपको क्या इफेक्ट करेगा, नंबर ऑफ क्वेश्चन। जितने number of question, type of questions आपने किए रीजनिंग में आपको पता लग, जैसे सीरीज का क्वेश्चन होता है, I tell you that कि जब मैंने बैंकिंग का एग्जाम दिया था तो ibps का जब मैंने पीओ का एग्जामिनेशन दिया था तो उसमें आप ध्यान रखेंगे कि सीरीज का क्वेश्चन जो है वो एक मिनट में पाँच क्वेश्चन जो है वो मैंने कर दिए थे, एक मिनट में पाँचों के पाँचों, तो पाँच नंबर मैंने एक मिनट में, देखो हो सकता है कि ये किसी बच्चे को ये लगे नहीं मैं तो साठ क्या बोलते हैं चालीस सेकंड में कर देता हूँ, कर सकते हो आप। मैंने बोला एक मिनट में हमने क्वेश्चन को कर लिया। देखो उसमें कई सारी टेक्निक भी लगती थी उस टाइम पे। अगर मैं बताऊँ तो उस टाइम पे क्या होता था कि हमारा अगर पहली शिफ्ट में अगर पेपर आया है, फिर सेकंड शिफ्ट में जो पेपर आता था जो आपसे शिफ्ट से पहले हुआ तो उसको आप जज कर सकते थे, वो ऑनलाइन आ जाता था कि किस तरीके की सीरीज आपको आ रही है। तो वो अब देखो ना, सीरीज के आपने कम से कम तीन सौ क्वेश्चन किया, क्वेश्चन देख के आपको पता लग जाएगा कि इसमें मैंने प्लस करना है, स्क्वायर करके प्लस करना है, माइनस हो रहा है, प्लस हो रहा है, वो आपको देख के पता लग जाएगा। वो that is depend on the questions. तो वो स्पीड आपकी वहीं से बन जाती है जब आप नंबर ऑफ क्वेश्चंस को ज्यादा कर देते हो। तो ध्यान में रखना है कि ये आपको पता चाहिए। और दूसरी लास्ट चीज आपकी आती है स्ट्रेटेजी। स्ट्रेटेजी मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे अभी मैं आगे आपको ना पूरा सिलेबस भी बताऊँगा, उसमें मैं आपको बताऊँगा कि स्ट्रेटेजी कैसे होती है। आपको ये पता होना चाहिए, देखो ibps आपका पेपर ले रहा है, ibps के क्लेरिकल की अभी फिर से डेट जो है वो आपकी आउट हो चुकी है, that is the date sheet आपकी आउट हो चुकी है, उसको भी आप लोगों ने भरना है, हिमाचल में ही जॉब लगेगी उसमें भी आपकी। तो ibps क्लेरिकल की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो देखो ibps का जब आपका प्री का एग्जाम होता है तो इनका डेफिनेट मतलब डिफाइन है कि मुझे मैथ्स में देखो इनको डीआई का क्वेश्चन पूछना है पूछना है, या ठीक है, उसके बाद इनको सीरीज का क्वेश्चन जो है वो पूछना ही पूछना है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन पूछना ही पूछना है, तो इनका डिफाइन होता है। और अर्थमेटिक के क्वेश्चन पूछने हैं, सिंप्लीफिकेशन पूछना है। टारगेट दोज थिंग्स जहाँ से आप सबसे जल्दी और सबसे ज्यादा स्कोर जो है वो आप कर सकते हैं, उन चीजों को टारगेट जो है वो करो। या मैं अभी आपको आगे वीडियो में जो है बताऊँगा कि कैसे आपने टारगेट करनी है चीजों को, वो बहुत हेल्पफुल करेंगे आपके रीजनिंग में। कहाँ से नंबर ले सकते हैं हम, हमें पता पजल से, सिटिंग अरेंजमेंट से क्वेश्चन आता था, मारो क्वेश्चन वहाँ पे, करो क्वेश्चन। ब्लड रिलेशन से एक दो क्वेश्चन आपको बनेगा बनेगा, करो क्वेश्चन, क्यों नहीं कर रहे? तो जिन सेक्शन से हमें पता है कि हमें कोडिंग डिकोडिंग से हमें क्वेश्चन आएगा, करो उनके क्वेश्चन। तो ये सेक्शंस वो हैं जहाँ से आपको क्वेश्चन आना ही आना है, तो उनको छोड़ दोगे, है ना। मैंने कई बच्चे देखे सबसे पहले अर्थमेटिक की तरफ पढ़ते हैं, ठीक है, मान लीजिए चलो मैं टाइम एंड वर्क करूँगा, एक क्वेश्चन आना है, डीए में क्यों नहीं हाथ डाल रहे? डीए में क्या आता है? परसेंटेज आता है, है ना, रेशियो प्रोपोर्शन आता है, क्यों नहीं कर रहे? ये सारी की सारी वहाँ यूज होगी। प्रॉफिट एंड लॉस आएगा, आएगा क्वेश्चन। इन चीजों पे करो जहाँ पे आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन पांच नंबर, नंबर सीरीज पांच नंबर, दस नंबर यहाँ से हो गए, डीआई कर लोगे, दो डीआई कर लोगे, बीस नंबर यहाँ से हो गए, ठीक है। सिंप्लीफिकेशन के दस क्वेश्चन आगे, वहाँ से आपकी एक दैट इज द, बाकी आपकी अदर क्वेश्चंस आ जाएंगे, अर्थमेटिक के भी आ जाएंगे। तो इस तरीके से आपको एग्जामिनर पेपर सेट करता है प्रीलिम्स का, और सेम इसी तरीके से वो मेंस में देगा, बट क्वेश्चंस बढ़ जाएंगे, डीआई के ज्यादा क्वेश्चन हो जाएंगे, सीरीज के क्वाड्रेटिक इक्वेशन के अलग से हो जाएंगे, फिर अर्थमेटिक के भी क्वेश्चन बढ़ेंगे, हर की वैल्यू आपकी बढ़ जाएगी, है ना। तो वो स्ट्रेटेजी आपको ध्यान में जो है वो यहाँ पे रखनी, इन चीजों को थोड़ा सा ध्यान में रखना जब भी आप किसी भी चीज पे जा रहे हैं, किसी भी टॉपिक कर रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इन दी एंड आप थोड़ा सा अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी आप देखो, वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कहां से मिलेंगे? कितने सारे ibps के पेपर हुए क्लरिकल के, उठा लो पेपर में किस तरीके के क्वेश्चंस आपके आए हैं, यूट्यूब के ऊपर कितने सारे चैनल्स हैं, सबने दिया, मैं ये नहीं बोलता हमारे में देखो, सब किसी में भी देखो, वहां पे दिया हुआ है कि प्रीवियस ईयर कैसे पेपर आया हुआ था आपका, किन से कैसे तरीके के क्वेश्चंस आए थे, वो आपने देखने हैं। और लास्ट आपको है that is the mock test. आपने अगर मॉक टेस्ट नहीं लगाया ना, आपकी सारी की सारी मेहनत वेस्ट हो जाएगी, क्योंकि मॉक टेस्ट आपको असलियत दिखाएगा कि आपकी स्पीड क्या है। मॉक टेस्ट आपको स्पीड दिखाता है। तो मॉक टेस्ट आपने हफ्ते में एक या दो मॉक तो लगाने ही लगाने, सेपरेट तो लगाने लगाने, जैसे मैथ का अलग से पैंतीस का लगा लिया, फिर उसके बाद रीजनिंग का लगा लिया, फिर इंग्लिश का लगा लिया। ध्यान में रखना इन चीजों को, ध्यान में रखना। और एक और चीज मैं बताता हूं, कई बच्चे क्या करते हैं, इंग्लिश को और जनरल अवेयरनेस को बड़ा लाइटली लेते हैं, इनको पढ़ते ही नहीं है कि कर लेंगे वहां पे। ये गलती करोगे आप मेंस में, प्रीलिम्स में तो करोगे करोगे, मेंस में करोगे, ये दोनों स्कोर देते हैं। मैथ में अगर क्वेश्चन फंस गया ना तो लग जाओगे, ईगो आ जाएगी बीच में कि भाई क्वेश्चन पढ़ा भी था, इंग्लिश में पता होता है आएगा आएगा नहीं आएगा नहीं आएगा, बट अगर आपने इसमें कर लिया ना तो आप फतेह हासिल कर लोगे आराम से, मेरिट में आराम से आओगे आप। इन दोनों सेक्शन को मेंस में तो ऐसा होता है कि बस पूरे मार्क्स लेने हैं, फिफ्टी के फिफ्टी मार्क्स लेने हैं हमने, सौ मार्क्स सीधा सीधा हाथ में आना चाहिए हमारे, ज्यादा से ज्यादा नब्बे आ जाएगा हमारा। फिर उसके बाद मैथ में आओ, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। इन दोनों को लाइट लेता है बच्चा, बहुत बार बोला मैंने, इन बच्चों को लाइट लेता है, आपने नहीं लेना है, ठीक है। अस्सी परसेंट बच्चा लाइट ले लेता है कि ठीक है इंग्लिश है कर लेंगे, दो तीन रूल्स पढ़े कर लेंगे, नहीं, जितनी ज्यादा प्रैक्टिस कर सकते हैं, नाउन अलग से करो, वर्ब अलग से करो, प्रेपोजिशन अलग से करो, आरसी अलग से करो, जितनी प्रैक्टिस करोगे, रीडिंग, रीडिंग न्यूज़पेपर लो, रीडिंग की हैबिट, आरसी उसी का क्लियर होगा जिसको रीडिंग की हैबिट है। जिस बच्चे को रीडिंग की, मतलब एक रीडिंग की हैबिट होती है बच्चे को, जिसको रीडिंग की, आप बता देना आपने कब लास्ट टाइम रीडिंग की थी। रीडिंग का मतलब आपने कम से कम दस बारह पेज इकट्ठे पढ़े थे, नहीं पढ़े होते बच्चे ने, वो रीडिंग हैबिट नहीं होती तो पेपर में दिक्कत आती है चीजों को समझने के लिए, तो बार बार स्क्रोल करते रहोगे तो दिक्कत आएगी। इसलिए कहते हैं कि इंग्लिश जनरल अवेयरनेस को थोड़ा सा अच्छे से करके जाना होता है, ठीक है। चलिए अब ये तो आपको समझ गया, मॉक टेस्ट आपके बहुत इंपॉर्टेंट है, मॉक टेस्ट आपने लेना है, हम भी आपके लिए मॉक टेस्ट लेकर आएंगे, प्रॉपर उसी तरीके से लेकर आएंगे जिस तरीके से आपका पेपर आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप सिलेबस को अगर देखोगे तो यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान में देना, देखो यहाँ पे अगर मैं आपकी बात करूं, यहाँ पे देखो इंग्लिश, न्यूमेरिकल एबिलिटी और रीजनिंग एबिलिटी, अब वो कौन से सेक्शन है जहां से क्वेश्चन आना ही आना है, हमें पता है। अगर मैं इंग्लिश की बात करूंगा तो आरसी आना आना ही आना है, आरसी का मतलब रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आपको आना ही आना है, ठीक है। उसके बाद आपको फिलर्स आने ही आने, और फिलर्स में आपसे सारी की सारी इन्होंने क्या पूछ ली होती है, दैट इज द क्वेश्चनिंग आपसे कर ली होती है, दैट इज द, इसमें प्रेपोजिशन भी पूछ लेगा, एडवर्ब वर्ब भी पूछ लेगा, कंजक्शन भी पूछ लेगा, सबको बीच में मॉडल वर्ब्स भी आपको जो है वो इसमें के अंदर जो है वो एंटर कर देगा। ये जो ये सेक्शन है इसको ध्यान में रखना, फिलर्स और ये हो गया। इसी के बीच में आपके एंटोनियम सिनोनियम भी आपके हो जाते हैं, है ना, एंटोनियम एंड सिनोनिम्स आपके इसी के बीच में जो है वो हो जाते हैं। तो ये वो सेक्शन है जहां से क्वेश्चन आपको इंग्लिश में आना ही आना है, इसको तैयार करके रखो। तीस नंबर है, तीस में से पंद्रह नंबर को तो अपना टारगेट करो कि इनमें से तो मैंने चुटकियों में कर देना, क्योंकि आपको बीस मिनट मिलने हैं। अब वो सेक्शंस को उठाना है जहां पे मैं सबसे जल्दी स्कोर कर सकता हूं, उन सेक्शन को आपने सबसे ज्यादा जोर देना है। अगर मैं न्यूमेरिकल एबिलिटी की बात करूंगा तो डीआई सेक्शन मुझे पता है आनी आनी है, नंबर सीरीज मुझे आनी आनी है, क्वाड्रिक इक्वेशन मुझे आनी आनी है। पांच नंबर की होगी, पांच नंबर की होगी, दस नंबर की होगी, दस या पांच इस तरीके से आती है आपकी, ठीक है। कहीं पे एक जगह एक ही डीआई देता है, कहीं पे दो डीआई देता है, कई जगह पे आपको दे देगा सिंप्लीफिकेशन। देखो सिंप्लीफिकेशन तो है कि जितनी ज्यादा सिंप्लीफिकेशन के तीन सौ से चार सौ क्वेश्चन कर लो, देखने में लगता है, मैंने बोला एफर्ट्स करने पड़ेंगे, ऐसा मत बोलो ऐसा लग रहा हो देखने में यार तीन सौ चार सौ क्वेश्चन बोल रहे हैं, ऐसा हो जाता है, हलवा हो जाता है। नहीं भाई, करने पड़ेंगे, पेपर क्लियर करना है, करने पड़ेंगे। सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चन कर लिए ना इतने, सिंप्लीफिकेशन के बारह तेरह बारह दस बारह तेरह ऐसे करके आता है, क्लियर, सीधा नंबर आ जाएंगे। पैंतीस नंबर आपको फील भी नहीं होगा, आपने बड़े आराम से ग्रैब कर ली। बट सिंप्लीफिकेशन सबसे ज्यादा कैलकुलेटिव होती है, तो यहाँ पे किसी को स्क्वायर आते हैं, क्यूब आते हैं, टेबल आते हैं, वो बहुत जल्दी इस क्वेश्चन को जो है वो कर लेता है। तो वहां आपको ध्यान में रखना है। एफर्ट तो लगेगा, उस लड्डू को खाने के लिए एफर्ट तो लगेगा, पर वो लड्डू ऐसा है कि एक बार एफर्ट कर लिया तो वो आपके जाएगा जाएगा, ठीक है ना। मजे आएंगे आएंगे कि भाई मेरे तो दस मिनट के अंदर ही मेरे से कम से कम बीस नंबर का पेपर कर दिया मैंने, अब मैं जाता हूं और दस मार्क्स का आपको अर्थमेटिक तो आएगा आएगा, पर ये नंबर आपको खींचने। रीजनिंग एबिलिटी में आपको पजल आनी ही आनी है, सिटिंग अरेंजमेंट आपको आना ही आना है, आना ही आना है, कोडिंग डिकोडिंग आनी ही आनी है, ब्लड रिलेशन आना ही आना है, डायरेक्शन आनी ही आनी है। करो इनके हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चन करो, डिकोडिंग डिकोडिंग के डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चन उठाओ, यहां से क्वेश्चन आना ही आना है आपको, इनइक्वालिटी से क्वेश्चन आना ही आना है, पकड़ो, सिलोगिज्म से क्वेश्चन आना ही आना है। जिनका हमें पता है कि यहां से क्वेश्चन आते आते उन टॉपिक्स को उठाओ और उनके इतने क्वेश्चंस कर दो कि भाई कोई मुद्दा ही नहीं रहे। और जब आप ये सब कर लेते हैं फिर आपने मॉक टेस्ट पे ध्यान देना। मॉक टेस्ट देंगे तभी आपको पता लगेगा जो क्वेश्चन मुझे स्पीड टाइमिंग के साथ जो होता है, पेपर का एक अलग प्रेशर होता है, वो प्रेशर आपने रखना है। और जब भी आपने पेपर देना है, ठीक है, जब आपका पेपर आएगा, कई बच्चे क्या करते हैं जब पेपर का टाइमिंग होता है उसी टाइमिंग के बीच में क्या करते हैं, टेस्ट देना शुरू कर देते हैं, ताकि उनकी स्पीड वैसी बने, ताकि उनका माहौल वैसा मिले उनको।
तो जब आपका एडमिट कार्ड आएगा, जो जैसा आपका स्लॉट होगा, चाहे सुबह का स्लॉट होगा तो रोज सुबह टाइमिंग तो देंगे ना, हफ़्ता दो हफ़्ता तो दे देंगे आपको, हफ़्ता दो हफ़्ता उसी टाइम पे आपने मॉक टेस्ट लगाने। जैसे मान चलो 10 से 12 के बीच में, सपोज़ 10 से 12 के बीच में आपका टेस्ट है, 10 से 12 में ही डेली आपने मॉक लगाना है। ये एडमिट कार्ड के बाद पता लगता है। बट वैसे बात करो, उस टाइम पे भी मॉक लगाते बच्चे, उस टाइम पे मॉक ही लगाने चाहिए, और क्या कर लोगे उसमें। तो उस टाइम पे प्रीलिम्स के जितने मॉक्स लगा सकते हो डेली दो एनालाइज। और मॉक के बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है एनालाइज। एनालाइज जरूर करना है आपको, एनालाइज जरूर करना है। मैं यहाँ पे आपको क्यों क्या चीजें बता रहा हूं, ध्यान में रखो, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स, इंपॉर्टेंट टेक्निक्स जो आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो आपको ध्यान में रखने हैं, जहां से क्वेश्चन आता ही आता है उनको करना ही करना है। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है एफर्ट। एफर्ट नहीं मारोगे ये सब वेस्ट हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद क्या है, ये क्वालिफाई किया मेंस एग्जामिनेशन है, सेम चीज हो जाएगी रीजनिंग, न्यूमेरिकल एबिलिटी और इंग्लिश, ये तो हमने किया है। क्या हो जाएगा रीजनिंग में, यहाँ पे पजल और डीआई का क्वेश्चंस पड़ जाएंगे, कम से कम 20 क्वेश्चन या आपके यहाँ से आ जाएंगे, ब्लड रिलेशन के ज्यादा क्वेश्चन हो जाएंगे, कोडिंग डिकोडिंग के ज्यादा क्वेश्चन आ जाएंगे। सीटिंग अरेंजमेंट कई प्रकार की होती है, सर्कल वाली भी होती है, आमने सामने भी होती है, एक आपको फ्लोर वाली आ जाएगी, सिलॉग्स आ जाएंगे आपको 5 से 6 नंबर के आपको सिलॉग्स आ जाएंगे। तो वो क्वेश्चन यहाँ पे बढ़ गए हैं। न्यूमेरिक एबिलिटी में सिंप्लीफिकेशन का क्वाड्रेटिक का क्वेश्चन, उसके अर्थमेटिक का क्वेश्चन आपके बढ़ जाएंगे, मेंसुरेशन के भी कुछ क्वेश्चन इसमें ऐड होंगे आपके साथ, ठीक है ना। और उसके बाद इंग्लिश तो आपकी रहेगी, आरसी आपका आरसी यहाँ पे 3 आरसीज आ जाएंगे आपको, या 2 आरसीज आ जाएंगी, उसके साथ एरर डिटेक्शन आ जाएगा आपको, क्लॉज टेस्ट आपको आ जाएगा, फिलिंग द ब्लैंक्स, फिलर्स, सीधा सीधा 10 नंबर का फिलर आ जाता है। तो रीडिंग अगर आप जितनी अच्छे से करेंगे उतना आप इंग्लिश में स्कोर करेंगे। और ये जो सेक्शन है ना, ये दो सेक्शन, ये आपको मेंस में स्कोर करके देगी। इन दोनों को डेली बेसिस पे क्या करो, इंग्लिश के रूल्स को पढ़ो, टेस्ट दो, रूल्स को पढ़ो, टेस्ट दो, रूल्स को पढ़ो, टेस्ट दो, उससे आपकी इंग्लिश इंप्रूव होना स्टार्ट हो जाएगी। और आरसी के लिए रीडिंग हैबिट जो है वो बनाना शुरू करो। जनरल अवेयरनेस ध्यान में रखना, एचपी जीके और करंट अफेयर्स को अगर आपने अच्छे से कर लिया, और इकोनॉमिक सेक्शन या बैंकिंग अवेयरनेस जो कि करंट के साथ रिलेटेड ज्यादातर पूछता है, वो अगर आपने कर लिया, आपका पेपर को कोई नहीं रोक सकता क्लियर होने को। मेंस में ध्यान में रखना, ये दोनों अगर आपने अच्छे से कर लिए, बहुत अच्छे से स्कोर कर जाओगे आप। इनको साथ में लेके चलना है आपने। तो देखो, मैं वीडियो में यही चीज आपको समझाना चाह रहा हूं कि आप अभी भी कर सकते हैं, बस आपकी एक अप्रोच, टारगेट, स्ट्रेटेजी आपकी सही होनी चाहिए। टाइमिंग निकालो, फर्स्ट वीक में मुझे क्या करना है, सेकंड वीक में मुझे क्या करना है, थर्ड वीक में मुझे क्या करना है, फोर्थ वीक में। देखो टाइम टेबल मैं आपका नहीं बना सकता, आपको अपने, कुछ बच्चे जॉब कर रहे हैं, कुछ बच्चे जॉब नहीं कर रहे, कुछ बच्चे फ्री हैं, कंपटीशन सब में बराबर है। बस मैंने बोला कि आपको टाइमिंग ज्यादा देना पड़ेगी। जो जॉब कर रहे हैं रात को 3-4 घंटे, सुबह 3-4 घंटे, फिर उसके बाद जाओ हेडेक हो जाता है, तंगी हो जाती है, बट थोड़े दिनों की तंगी है, उसके बाद आराम की जिंदगी जो है वो आपको मिलेगी, अच्छी सैलरी मिलेगी, अच्छी पोस्टिंग मिलेगी, हिमाचल में पोस्टिंग मिलेगी, बड़े आराम से कर लोगे। अभी भी मिड मई, आप ये मत वेट करना कि मिड मई में नहीं आएगा, इलेक्शन है, कुछ ऐसा नहीं है।
ठीक है, मिड मई में या एंड मई में आपका पेपर आ सकता है। इस चीज को कंफर्म लेके चलो। क्या होगा अगर आगे चला गया तो और अच्छा टाइम मिल जाएगा और अच्छे से करना, बट आप टारगेट वही बना के चलो कि मिड मई तक मुझे करना है। तो अभी भी आपके पास क्या है, 45 टू 50 डेज आपके पास पड़े हुए हैं, आराम से तैयारी कर सकते हो। आराम से डेली बेसिस पे अपना एक टाइम टेबल बनाओ, दो दिन में मुझे ये करना है, अगले दो दिन में मुझे ये करना है। और ये जो रीजनिंग न्यूमेरिकल एबिलिटी इंग्लिश है इसको तो डेली करना है, और एक या डेढ़ घंटा तो आपको साइड में देना ही देना है इसको, ठीक है। सो ये चीजें सभी के सभी आपने वन बाय वन करना शुरू कर देनी है, ठीक है। सो इन दी एंड अगर कोई हमारा लाइव बैच भी अगर ज्वाइन करना चाहता है, ये अभी 26 मार्च से ही स्टार्ट हुआ है और हमारा पूरा टारगेट है कि हमने दैट इज द mid मई में प्रॉपर तरीके से आपकी तैयारी जो है वो करवा देनी है। इंग्लिश, मैथ, रीजनिंग सबसे पहले स्टार्ट कर रहे हैं, प्रॉपर प्री और मेंस के तौर पे करा रहे हैं, सारे टॉपिक्स करवा रहे हैं, वर्कशीट्स मिल रही हैं, डाउट सेशंस हो रहे हैं, और उसके बाद हमारा एचपीजी के और करंट अफेयर, करंट अफेयर तो साथ साथ में चल रहा है, करंट अफेयर साथ साथ में चल रहा है, डेली पीडीएफ्स आपको मिल रही हैं, वीकली वीडियो आपको मिल रही है, तो आपको मिल रही है, और फ्री सेशन जो हमारा यूट्यूब पे चल रहा है वो तो मिलेगा। और सबसे नॉमिनल प्राइस में कोई भी अकेडमी ऐसे नहीं है जो आपको सबके रेट जो है सबने अपने जो है प्राइसेस ऐसे हाई किए हुए हैं क्योंकि पेपर है। बट ध्यान में रखना कि हमारा लाइव बैच जो जस्ट आपको 2500 में एक साल की वैलिडिटी के साथ आपको ये बैच स्टार्ट हो गया था, प्रॉपर क्लासेस 26 मार्च से स्टार्ट हुई थी। इन सभी चीजों में ये सारी चीजें आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी जो कि पेपर ओरिएंटेड आपको मिलेंगी। तो अगर आप इसको ज्वाइन करना चाहते हो तो नीचे दिए नंबर पे 7814846248 पे कॉल कर सकते हो, या फिर NIMBUS CAREERS APP को डाउनलोड करके भी इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। डेमो, डेमो लेक्चर्स ऑलरेडी अवेलेबल है आपके ऐप के अंदर। जैसे ही बैच को ओपन करोगे वहां पे सभी सब्जेक्ट्स के आपको वहां पे डेमो लेक्चर्स देखने को मिल जाएंगे, जिससे आप पता लग जाएगा किस तरीके की तैयारी जो है वो आपको करवाई जाएगी। वरुण सर आपको जो है यहाँ पे मैथमेटिक्स पढ़ाएंगे, मोनालिसा मैम आपको इंग्लिश पढ़ाएंगी, उसके साथ वरुण सर मैथ रीजनिंग पढ़ाएंगे, अभिषेक सर आपको यहाँ पे, अ, एच पी जी के कराएंगे, नितिन सर आपको यहाँ पे करंट अफेयर्स करवाएंगे। तो यहाँ पे सभी चीजें आपकी अकॉर्डिंग टू द एग्जामिनेशन आपको होंगी और टाइम पे आपका सिलेबस जो है वो खत्म करवाया जाएगा, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही है। आई होप आपको वीडियो से कुछ कॉन्फिडेंस, कुछ एक, अ, विजन और कुछ क्लैरिटी होगी कि किन चीजों पे स-, किस तरीके से ध्यान जो है देना है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much, all the best.